नमस्कार दोस्तों, ढ़्यान स्टूडियो में आप सभी का बहुत भुष्सागत है दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब स्थ विडियो में हम जानेंगे कि मुह के कैंसर के क्या-क्या सिंटम hommes हो सकते हैं यदि किसी व्यक्तिव को मुह का कैंसर हो गया है तो वैसे तो दोस्तों कैंसर जो होता है बहुत ही घातक विमारी मानी जाती है क्योंकि यदि इसका सही समय पर इलाज नहीं किया जाता है तो इसमें व्यक्ति की मित्वी तक हो जाती है और दोस्तों जो यह कैंसर होता है वह कई तरह का होता है मुह में भी हो सकता है या किजी के लिवर में भी हो सकता है ब्रेस्ट में भी हो सकता है और दोस्तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि मुह के कैंसर के क्या क्या लक्षण होते हैं दोस्तो मुह यानि कि मुख का कैंसर मुह में जीव, होट और गले में भी हो सकता है दोस्तो यदि ये लक्षन आपको दो सब्तार या अधिक समय तक दिखाई देते हैं तो आप इसमें बिल्कुल भी देर ना करें आप तुरंट टॉक्टर के पास जाएं क्योंकि इसका जो इलाज होता है वह लंबे समय तक चलता है तो जलिए दोस्तो जानते हैं कि यदि किसी व्यक्ति को मुख पर कैंशर हो जाता है तो उसके क्या क्या सिम्टम्स उसके मुख पर दिखाई देते हैं दोस्तो मुख के अंदर कभी भी कोई गाट या फिर कोई जक्म हो जाता है जो कि लंबे समय तक रहता है तो यह एक कैंसर का एक लक्षांग हो सकता है वहीं दोस्तों होट जीव या मुख के किसी या फिर किसी और हिस्से में रंग लाल या सफेद हो जाता है यानि कि आपके मुख के अंदरी हिस्से का रंग बदलता है तो यह भी एक cancer का कारां हो सकता है वहीं दोस्तों मुखमें कभी भी डर्ध या फिर सुन्पन रहता है या फिर कुछ समय के लिए मुख के अंदर सुन्ध हो जाता है यानि कि कुछ भी महसूस नहीं होता है तो यह भी एक कैंसर का कारां हो सकता है वही दोस्तों बिना किसी कारां के यदि डांट तूतते हैं तो यह भी एक कैंसर का कारां हो सकता है वही दोस्तों जबड़ा या जीब हिलाने में दर्द होता है या फिर कुछ भी निगलने या चबाने में भी दर्द महसूस होता है तो यह भी एक कारा हो सकता है वहीं दोस्तों इसके साथ ही ऐसा वेक्टी जिसे कैंसर हुआ है उसके एक कार में दर्द होना बिना सुनने में रुकाबट होना यह भी एक कैंसर का कारा होता है तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि यह चोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी इसी तरह की और जानकारियों के लिए आप मेरे जानल को सब्सक्राइब कीजिए इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए साथी साथ पैल आइकन को दबाईए ताकि आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुच सके